हाय मेरे प्यारे दोस्तों, मैं Raj Amresh stepping stone channel पर आपका स्वागत करता हूँ। हम लोग टाइम एंड डिस्टेंस का टॉपिक चार पढ़ रहे हैं। टॉपिक चार में चार तरह का प्रश्न है, ठीक है। टॉपिक चार में चार तरह का प्रश्न है, जिसमें से पहला टाइप ये है, देखिए। एक चोर चोरी करके तीस तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जब साठ किलोमीटर भाग गया तो पुलिस ने पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से उसका पीछा किया। चोर चोरी करके यहाँ से भागा और साठ किलोमीटर दूरी चला गया। अब चोर यहाँ है, वो भाग रहा है तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। अब उसके पीछे दूसरा आदमी जब वह साठ किलोमीटर भाग गया तो पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पीछा कर रहा है, ठीक है। अब पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पीछा कर रहा है तो कितने समय में पकड़ लेगा? अच्छा, एक घंटा में ही तीस किलोमीटर जा रहा है तो एक घंटा में ही तो पचास किलोमीटर जा रहा है, तो इसका तीस किलोमीटर कवर मैनेज करने के बाद ये एक घंटा में बीस किलोमीटर ज़्यादा दौड़ रहा है। तो एक घंटा में बीस किलोमीटर ज़्यादा दौड़ रहा है तो साठ किलोमीटर जितना देर में कवर कर लेगा उतने समय में ना पकड़ लेगा। पकड़ने में लगा समय, समझिएगा बात को कि दोनों के बीच की दूरी साठ किलोमीटर, चोर भाग रहा है तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और यहाँ से पीछा कर रहा है पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तीस किलोमीटर प्रति घंटा कहने का क्या मतलब कि एक घंटा में तीस किलोमीटर जा रहा है और ये एक घंटा में पचास किलोमीटर जा रहा है, तो इसका तीस किलोमीटर इसमें मैनेज कर देंगे कि भी तीस किलोमीटर गया तो ये भी तीस किलोमीटर गया, लेकिन ये बीस किलोमीटर ज़्यादा चल रहा है, तो एक घंटा में बीस किलोमीटर ज़्यादा चल रहा है तो एक घंटा में बीस किलोमीटर, एक घंटा में बीस किलोमीटर, एक घंटा में बीस किलोमीटर, तो साठ किलोमीटर जितना देर में कवर हो जाएगा उतना देर में तो इसको पकड़ लेगा। तो साठ किलोमीटर जाने में पकड़ने का चाल है, पकड़ने का चाल पचास में से तीस गया तो बीस, यही होगा ना। तो पीछा करने का चाल पचास किलोमीटर प्रति घंटा है, लेकिन पकड़ने का जो चाल है, जो रियल में उसको पकड़ रहा है, जो दूरी इसको कवर करेगा जितना समय में उतने देर में ना पकड़ लेगा। तो साठ किलोमीटर जाने में बीस के स्पीड से कितना देर लगेगा, तो तीन घंटा में पकड़ लेगा। अच्छा, मान लीजिए कहता कि दस बजे, दस बजे पकड़ना चालू किया तो कितने बजे पकड़ लेगा? तो दस बजे पकड़ना चालू करता, तीन घंटा लगता, तो दस और तीन तेरह, यानी एक बजे दोपहर में पकड़ लेता। अगर दस बजे सुबह में भागना, दस बजे सुबह में ही पकड़ना चालू करता और तीन घंटा पकड़ने में लगता तो कै बजे पकड़ लेता? तो एक बजे दोपहर में पकड़ लेता। अच्छा, अगर पूछता कि पकड़ने में तय दूरी कितनी है, तो देखिए 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तीन घंटा चला है तब ना जाके पकड़ा है, इधर कहीं जाके पकड़ा होगा। तो 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तीन घंटा में कितना दूरी जाएगा, पचास तिहाई, तो डेढ़ सौ किलोमीटर दूरी तय करके पकड़ेगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं बात समझ में आई होगी सारी बात। अच्छा देखिए अब इस प्रश्न में आते हैं। एक चोर कार चोरी करके डेढ़ बजे दोपहर को 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से भागा। दो बजे से चोर का पीछा 75 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से किया गया। तो डेढ़ बजे चोर भागा और दो बजे चोरी का पता चला। तो चोर कैसे भागा था? 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो आधा घंटा आधा घंटा तो ही चल चुका है चोर। डेढ़ बजे भागा, दो बजे चोरी का पता चला, तो आधा घंटा तो भाग चुका है। तो 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आधा घंटा में ये दोनों बीच के बीच की दूरी कितनी हो गई? 30 किलोमीटर। दूरी बराबर चाल गुने समय, आधा घंटा ही। अभी दोनों के बीच की दूरी है 30 किलोमीटर। ये भाग रहा है कितना? 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, ये पीछा कर रहा है 75 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो देखिए ये एक घंटा में 60 किलोमीटर, ये एक घंटा में 75 किलोमीटर, तो एक घंटा में ज़्यादा कितना दौड़ रहा है? 15 किलोमीटर। तो 15 किलोमीटर एक घंटा में, तो 30 किलोमीटर कितना देर में कवर कर लेगा? तो पकड़ने में लगा समय कितना हो जाएगा? पकड़ने में लगा समय बराबर ये दूरी 30 किलोमीटर जाने में 15 किलोमीटर प्रति घंटा ही तेज दौड़ रहा है, तो कितना समय लगेगा? दो घंटा। तो दो घंटा में पकड़ लेगा, दो घंटा में पकड़ लेगा। लेकिन पूछ रहा है कि कितने बजे पकड़ लेगा, तो पकड़ने का समय क्या होगा? पकड़ने का समय तो कितने बजे पकड़ना शुरू किया था? तो दो बजे। तो दो बजे पकड़ना शुरू किया और दो घंटा लगा, यानी चार बजे पकड़ लेगा। दो बजे दोपहर है ना, तो चार पीएम में पकड़ लेगा ये, चार बजे शाम में पकड़ा जाएगा। अच्छा पूछता कि पकड़ने में तय दूरी कितनी है, तो पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो घंटा चला है तब ना पकड़ा है, तो पचहत्तर दूना डेढ़ सौ किलोमीटर पर जाके पकड़ेगा। ठीक है, देखिए क्या है नेक्स्ट प्रश्न। ए चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पैदल चलता है, उसके यात्रा आरंभ करने के चार घंटा बाद बी उसके पीछे बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है। प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर बी ए को पकड़ लेगा?
ये जो है चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चला और कितने घंटे बाद बी चला है? चार घंटा बाद। तो ए पहले चला है यहाँ से, बी बाद में चला है चार घंटे बाद। तो चार घंटे में ए जो है चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चार घंटा में चार चौक सोलह किलोमीटर दूरी तय कर लिया। दूरी बराबर चाल गुने समय। तो चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चार घंटा में तय दूरी, दूरी बराबर चाल गुने समय, तो चार चौक सोलह किलोमीटर। अब ए यहाँ आ गया, ए यहाँ आ गया, अब बी इसके पीछे है, ई जा रहा है चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, बीस के पीछे जा रहा है बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो दोनों के बीच की दूरी सोलह किलोमीटर जब कवर हो जाएगा तो बी ए को पकड़ लेगा, क्योंकि ई जो है इससे आठ किलोमीटर प्रति घंटा तेज चल रहा है, तो पकड़ने में लगा समय क्या हो जाएगा? पकड़ने में लगा समय हो जाएगा, दूरी है सोलह किलोमीटर, अब पकड़ने का चाल बारह में से चार गया तो आठ, आठ दूना सोलह, दो घंटा में पकड़ लेगा, दो घंटा में पकड़ लेगा। पूछ रहा है कि प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर बी ए को पकड़ लेगा, तो बी जो है दो घंटा में ए को पकड़ लेगा और उसकी चाल है बारह किलोमीटर प्रति घंटा, यानी बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो घंटा चलेगा तब पकड़ लेगा। तो पकड़ने में तय दूरी कितनी होगी? बारह गुने दो यानी बारह दूना चौबीस किलोमीटर। अगर इससे निकालेंगे तो दो घंटा पकड़ने में लगा और चार घंटा ही पहले चला था, तो दो और चार छः घंटा, छः घंटा चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चला है तब ना पकड़ाया है, तो दो और चार छः चौक चौबीस किलोमीटर, इससे भी आ जाएगा। <coughs> इस प्रश्न पे आते हैं, इजी है, टफ नहीं है। एक कुत्ता से 180 मीटर की दूरी पर खरगोश से, देखिए 180 मीटर की दूरी पर पहले से खरगोश, यहाँ है खरगोश, यहाँ है कुत्ता, ठीक है, पहले से 180 मीटर की दूरी पर है। एक खरगोश खड़ा था, कुत्ता को देखकर खरगोश 9 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से भागा। खरगोश भागा किस चाल से? 9 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। एक मिनट बाद, अच्छा, कुत्ता भी 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से खरगोश का पीछा किया। तो कुत्ता जो है पहले से दोनों के बीच 180 मीटर है, खरगोश जब भागना शुरू किया उसके एक मिनट बाद कुत्ता दौड़ा है, इसका मतलब है कि एक मिनट में और दूरी तय कर लिया।
तो 9 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, तो इसको पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे तो इतना मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। ये किलोमीटर प्रति घंटे में ये जो है दूरी मीटर में है, तो चाल को मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे। तो 9 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तब पाँच बटा अठारह से गुना किया तो मीटर पर सेकेंड में आ गया। हाँ, एक मिनट में और दूरी तय कर लिया होगा, एक मिनट मतलब साठ सेकेंड, तो नौ दूना अठारह, दो से ही तीस, तीस पचे डेढ़ सौ, डेढ़ सौ मीटर और ये दूरी तय कर लिया। यहाँ से यहाँ तक ही आ गया अब डेढ़ सौ मीटर। तो टोटल दूरी कितना हो गया, एक सौ अस्सी या प्लस डेढ़ सौ। अब खरगोश यहाँ है, आई भाग रहा है नौ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, आई पीछा कर रहा है बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो पकड़ने का चाल तो बारह में से नौ गया तीन, तीन किलोमीटर प्रति घंटा। तो तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तो पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे, तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तो तीन किलोमीटर प्रति घंटा है तो मीटर पर सेकंड में बदलेंगे। ये कितना समय में वह पकड़ेगा, तो माना टी सेकंड में पकड़ेगा, और टी सेकंड में जब पकड़ लेगा तो ये पूरा दूरी कवर हो जाएगा। तो एक सौ अस्सी और डेढ़ सौ कितना आ गया, सुनना डेढ़ सौ तो शून्य अठारह पंद्रह तैंतीस इतना, तीन छक अठारह, पाँच से ही पाँच छक तीस, तीन जीरो पाँच छक तीस, तो टी बराबर आ गया छः छक छत्तीस के छः हासिल तीन, छः छक छत्तीस आ तीन उनचालीस, तीन सौ छियानवे सेकेंड। देखिए दूरी बराबर चाल गुने समय, हाँ, इस चाल से टी सेकेंड में अगर पकड़ लेगा, इस चाल से टी सेकेंड में पकड़ लेगा तो कितना दूरी तय होगा, ये दूरी कवर हो जाएगा, माने इतना ही दूरी ना होगा। चलिए तो अब है तीन सौ छियानवे सेकेंड लगा, तो पूछ रहा है ज्ञात कीजिए कि कितनी दूरी पर खरगोश कुत्ता को पकड़ लेगा। तो पकड़ने में तय दूरी, पकड़ने में तय दूरी क्या होगी, तो दूरी बराबर देखिए बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, तो पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए, और कितना तीन सौ छियानवे सेकेंड चला है तब पकड़ा है, तो अठारह दूना छत्तीस, तीन छः अठारह दूना छत्तीस, तो बारह पचे साठ में बाईस से गुना करना है, बाईस छक्का एक सौ बत्तीस, तेरह सौ बीस मीटर दूरी तय करेगा कुत्ता और आगे जाके तब पकड़ेगा। ठीक है, समझिएगा, वीडियो को बार बार देखिएगा, समझ में आ जाएगा। मेन है यह समझना कि 9 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से खरगोश एक मिनट चला, माने 60 सेकेंड चला, तो और दूरी तय कर लिया, एक मिनट पहले ही चला है खरगोश, एक मिनट पहले चला है, कुत्ता एक मिनट बाद चला, तो और दूरी न तय कर लेगा, तो टोटल दूरी अब दोनों के बीच हो गई 330 मीटर। यह बात ध्यान रखना है, ठीक।
देखिए मेरे प्यारे दोस्त, हम लोग टाइम एंड DISTANCE के टॉपिक चार के नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न है, एक पुलिस एक चोर को 250 मीटर की दूरी पर देखता है, तदुपरांत चोर भागना शुरू कर किया और पुलिस ने उसका पीछा किया, जिनकी चाल क्रमशः 10 किलोमीटर प्रति घंटा एवं 11 किलोमीटर प्रति घंटा है। 6 मिनट बाद दोनों के बीच की दूरी कितनी रह जाएगी? तो देखिए, अढ़ाई सौ मीटर पहले से दूरी है, ठीक है, और यह भागना शुरू करता है और पीछा करना शुरू करता है। ये भाग रहा है 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, ये पीछा कर रहा है 11 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, ठीक है। अगर इसके चाल में से इसके चाल को घटा देंगे तो जो भी बचेगा ये 1 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 1 किलोमीटर प्रति घंटा को पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे, मीटर पर सेकंड में आ गया। तो 1 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 6 मिनट में, 6 मिनट को ये मीटर पर, पर सेकेंड में बदल लिए तो इसको सेकेंड में बदलेंगे तो 60 से गुना करेंगे, जितनी दूरी तय करेगी वह 6 मिनट में तय दूरी हो, हो जाएगी, तय दूरी। तो कितना आ जाएगा निकाल लीजिए, छः त्रि अठारह, तीन से ही बीस, तो बीस पचे सौ मीटर। तो सौ मीटर, अढ़ाई सौ मीटर में से सौ मीटर ही चल चुका है। ये चला एक किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से छः मिनट में एक सौ मीटर, तो डेढ़ सौ मीटर अथी अढ़ाई सौ मीटर में से एक सौ मीटर चल गया, तो दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी? तो इसीलिए दोनों के बीच की दूरी हो गई अढ़ाई सौ माइनस सौ अर्थात डेढ़ सौ मीटर। उम्मीद करते हैं बात समझ में आई होगी। इस प्रश्न पे आते हैं, वैसे बनाया हुआ है लेकिन देख लीजिए फिर से। कह रहा है एक कार चालक 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कार चला रहा है तथा वह एक बस को 175 मीटर आगे देखता है। चौवन सेकेंड बाद बस कार से 125 मीटर पीछे हो जाती है। बस की चाल कितनी है? देखिए, कार की चाल अधिक होगी तभी तो बस को पीछा करके और उससे फिर आगे निकल गया। तो बस की चाल हम मानते हैं, बस की चाल, बस की चाल बराबर एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। तो पीछा कर रहा है, समझिएगा बात को, जब पीछा कर रहा है तो ये पहले से है कितना दूरी पर, हाँ 175 मीटर की दूरी पर। और इसको जब इसके चाल में से ये 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, आई एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, तो इसके चाल में से इसका चाल घटा लेंगे तो इसको स्थिर कर दिए। स्थिर हो जाने के बाद ये 125 मीटर आगे ही निकल जाता है। कितना देर में? चौवन सेकेंड में। चौवन सेकेंड में ये आगे निकल जाता है ये वाला। तो चौवन सेकेंड में ये किलोमीटर प्रति घंटा है तो मीटर पर सेकेंड बदलने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना। तो इस चाल से चौवन सेकेंड में इतना दूरी तय करता है कि 175 मीटर दूर कर मेकअप करके 125 मीटर आगे निकल जाता है, मतलब एक सौ, एक सौ, दो सौ, पचहत्तर, पच्चीस, तीन सौ मीटर दूरी तय कर लेता है। जब इसके चाल में से इसको इसको घटा दिए तो इसको तो स्थिर मान लिए, तो जो बच गया चाल उसी से नहीं इसको तय किया है। ये जो 175 मीटर है, ये 125 मीटर, तो अठारह तिहाई चौवन कट गया, पाँच ती पंद्रह दूना तीस, तो साठ माइनस एक्स बराबर बीस आ गया, तो एक्स बराबर आ जाएगा चालीस। देखिए अब आपके मन में आ रहा होगा कि यहाँ पर ये पाँच बटा अठारह से गुना कर दिए तो मीटर पर सेकेंड में हो गया, नहीं, जिसमें मानेंगे उसी में आएगा। तो मानेंगे क्या चीज़ थे, किलोमीटर प्रति घंटा में, तो चालीस किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ रही है बात? Thank you.